नमस्कार दोस्तों, swagat hai aap sabhi ka mere Bhakti Bhavna YouTube channel पर। आज मैं आपको Dipak se sambandhit jankari de raha hoon. हम घर में दीपक जलाते हैं, दीपदान करते हैं भगवान के सामने, मंदिर में दीपक जलाते हैं। दीपक जलाने के भी कुछ नियम होते हैं। अगर आप उन नियमों के हिसाब से दीपक जलाते हैं तो आपको शीघ्र फल मिलता है, आपकी पूजा स्वीकार की जाती है। तो Dipak kis Vidhi se jalaye, कैसे जलाना चाहिए, ये संपूर्ण जानकारी मैं इस वीडियो में लास्ट तक दे रहा हूं। आप वीडियो को लास्ट तक देखें और चैनल को सब्सक्राइब करें। चैनल को सब्सक्राइब करके बगल में बेल आइकन बटन को दबा दें। उसके बाद में ऑल लिखा हुआ आता है, उसको भी प्रेस कर दें, जिससे मेरे हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपके पास पहुंचेगा। अब मैं जानकारी दे रहा हूं Dipak, सबसे पहले जो Dipak शुद्ध होता है वो एक माटी का, आटे का और अष्ट धातु का। धातु का जो Dipak होता है, ये तीन प्रकार के Dipak जलाए जाते हैं। ये तीन प्रकार के Dipak शुभ होते हैं, जिसमें आप पीतल का Dipak ले सकते हैं, मिट्टी का Dipak ले सकते हैं या आटे का Dipak बना के ले सकते हैं। Dipak जलाते ही, जैसे आपने Dipak जलाया, Dipak जलाते ही तुरंत हाथ दे लेने, धो लेने चाहिए। यानी दीपदान करने के बाद में हाथ धोने का प्रचलन है शास्त्रों के हिसाब से, जिससे दोष नहीं रहता है। आपको एक चीज का ध्यान रखना है कि जैसे आप Dipak जलाते हैं तो Dipak को डायरेक्ट जमीन पर ना रखें, इस चीज का आपको ध्यान रखना है। जैसे आपने Dipak जलाया, उस Dipak के नीचे चाहे कोई प्लेट रख दें, चाहे थोड़े से चावल रख दें, चाहे पुष्प रख दें तोड़ करके, जो भी आपकी इच्छा हो आप नीचे रख सकते हैं, जिससे दोष नहीं रहता है। डायरेक्ट जमीन पर Dipak को नहीं रखना चाहिए, इस चीज का आपको हमेशा ध्यान रखना है। दोस्तों, Dipak का मुख हमेशा उत्तर या पूरब में रखें। पूरब में पृथक देवताओं का वास है, जैसे भगवान सूर्यदेव हैं। उत्तर में भगवान कुबेर का, सभी देवी देवताओं का वास होता है। पूरब में दीपदान करने से आयु की वृद्धि होती है, तेज प्राप्त होता है। उत्तर में Dipak का मुख करने से धन की प्राप्ति होती है। Dipak में बत्ती ना ज्यादा छोटी हो ना ज्यादा बड़ी, इस चीज का आपको ध्यान रखना है कि जब भी आप Dipak की बत्ती बनाते हैं तो वो ना तो ज्यादा बड़ी हो जिससे तेज जले और ना ज्यादा छोटी ही हो, मध्यम प्रकार की बत्ती होनी चाहिए। बत्ती का जो आकार होता है वो मध्यम प्रकार का होता है, इस चीज का आपको ध्यान रखना है। और जो बत्ती होती है वो आप दो प्रकार की यूज कर सकते हैं, एक तो मूली की बत्ती बना करके और दूसरी कॉटन या रुई की बत्ती बना करके। हाथ की जो रुई की बत्ती बनाई जाती है वह आप यूज कर सकते हैं।
दीपक दो प्रकार का जलाते हैं। दीपक हमेशा दो प्रकार का जलाया जाता है, एक तेल का दीपक और एक घी का दीपक। या तो आप शुद्ध देसी घी का दीपक जलाएं या आप तेल का दीपक जला सकते हैं। ये दो प्रकार के दीपक हमेशा जलाए जाते हैं, तिल के तेल का और घी का, गाय के घी का या जो भी घी हो शुद्ध हो। दीपक जलाते समय जो तेल का दीपक जलाते हैं उसमें लाल बत्ती लगाई जाती है, जो मोली वाली होती है लगा सकते हैं, शुभ मानी जाती है। और घी का जो दीपक है उसमें कॉटन या रुई की बत्ती यूज की जाती है। तो इन सारी चीजों को आपको ध्यान रखना है। अगर इन सारी चीजों ध्यान रखोगे तो आपको लाभ प्राप्त होगा। जय माता दी।